हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा अगर आप अपने Jio सिम में रिचार्ज करना चाहते हैं तो आप फ्री में Jio सिम का रिचार्ज कैसे कर सकते हैं, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों अभी जो ऑफर आ रहा है फ्री चार्ज की तरफ से आ रहा है। फ्री चार्ज से अगर आप रिचार्ज करेंगे तो आपका जो रिचार्ज का पैसा है वो कैशबैक के रूप में आपको रिसीव हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हमें अपना फ्री चार्ज ओपन कर लेना है। मैं फ्री चार्ज ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद हमें गेट स्टार्टेड पर क्लिक कर देना है। दोस्तों हमसे यहाँ से यहाँ पे कुछ परमिशंस मांग रहा है तो हमें अलाउ कर देना है जो भी परमिशन मांग रहा है। दोस्तों हमें अपना फ्री चार्ज में अपना अकाउंट लॉगिन कर लेना है, तो मैं अपना अकाउंट लॉगिन कर लेता हूँ। उसके बाद हमें नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। दोस्तों मेरे नंबर पर एक कोड भेजा गया होगा और आप देख सकते हैं कोड इसने ऑटोमेटिकली ले लिया है। उसके बाद हमें इसमें कुछ भी नहीं करना है, हमें इसको स्किप कर देना है। मैंने अपना फ्री चार्ज लॉगिन कर लिया है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे जो मोबाइल रिचार्ज का ऑप्शन आ रहा है इस पर क्लिक कर देना है और हमें यहाँ पे अपना Jio नंबर इंटर कर लेना है और हमें यहाँ से अपना प्लान सेलेक्ट कर लेना है। जैसे मैं अब बीस रुपये का रिचार्ज करना चाहता हूँ तो मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। दोस्तों मैंने अपना रिचार्ज प्लान सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद हमें यहाँ पे प्रोमो कोड डालने का ऑप्शन आ रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे है वह प्रोमो कोड का ऑप्शन आ रहा है। या हमें यहाँ पे डालना है C H R G one five. दोस्तों आप देख सकते हैं आपको यही कोड डालना है। अगर आप इस कोड को यहाँ पे नहीं डालेंगे तो आपको कैशबैक नहीं मिलेगा। तो मैं कैसे यहाँ पे मैं अपने प्रोमो कोड इंटर कर दिया है। उसके बाद हमें अप्लाई पर क्लिक कर देना है। आप देख सकते हैं मेरा कोड, मेरा जो कोड था सक्सेसफुली अप्लाई हो गया है। उसके बाद हमें नीचे आ जाना है और आप देख सकते हैं यहाँ पे जो पे नाउ का ऑप्शन आ रहा है उस पर क्लिक कर देना है। आप देख सकते हैं मेरा रिचार्ज जो सक्सेसफुल हो गया है और मुझे यहाँ पे एक स्क्रैच कार्ड रिसीव हो गया है। मैं स्क्रैच कार्ड को स्क्रैच कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे मुझे पाँच रुपये का एक्स्ट्रा कैशबैक रिसीव हो गया है। तो हमें यहाँ से इसको कट कर देना है अब। उसके बाद हमें बैक आ जाना है। हमें अपनी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री चेक करने के लिए हमारा जो लोगो वाला ऑप्शन आ रहा है लेफ्ट साइड में, हमें इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद माई ट्रांजैक्शन पर क्लिक कर देना है।
दोस्तों आपको जो कैशबैक मिलेगा वो अप टू पंद्रह रुपये तक मिल सकता है। मतलब कि इसमें कोई फिक्स नहीं है कि आपको कितना रुपये कैशबैक मिलेगा। और अगर आप भी अपने फ्री चार्ज से रिचार्ज करना चाहते हैं तो आप इसी तरीके से कर सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें।